हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम देखने वाले हैं 12th English Maharashtra board का आठवां poem Small Towns and rivers का हिंदी में Explanation. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो देखो, इस पोएम की राइटर एक महिला हैं, एक वीमेन है और इनका नाम है Mamang Dai, जिनका बर्थ हुआ था 1957 अरुणाचल प्रदेश में। और इनका ऑक्यूपेशन बात किया जाए तो एक पोएट हैं, नॉवेलिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं और एक्स आई एस रह चुकी हैं, सिविल सर्विसेज में रह चुकी हैं। उसके बाद इनके नोटेबल वर्क्स हैं the sky queen, stupid cupid, mountain harvest, the food of Arunachal Pradesh and river poems. इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड और पद्मश्री जैसे अवार्ड मिल चुके हैं। अब जानते हैं कि इस पोएम में है क्या। तो देखो, इस पोएम में राइटर ने लाइफ और डेथ के बारे में बताया है, नेचर और ह्यूमन के बारे में बताया है और मेनली फोकस किया है डेथ पर, मृत्यु पर, कि कैसे जो डेथ है वो सबको आनी ही है। जो जो इस धरती पर लिविंग बीइंग है और ख़ास करके ह्यूमन, उसे डेथ का सामना करना ही पड़ेगा, क्योंकि डेथ ही लाइफ का सच है और मोर्टल बीइंग का सच है और इसे बदला नहीं जा सकता। देखते हैं कि मेनली इस पर में है क्या। तो सबसे पहला फर्स्ट आंसर देखते हैं क्या है। Small town always remind me of death. My home town lies calmly amidst the trees. It is always the same in summer और winter, with the dust flying और the wind howling down the gorge. तो देखो, इसमें राइटर क्या बताती हैं कि जो उनका होम टाउन है, जो उनका शहर है, वो पेड़ों के बीच में शांति से बसा हुआ है और हर मौसम में, हर सीज़न में, पूरे साल भर, चाहे समर हो या फिर विंटर हो, उनका एक गांव जो है, जो टाउन है, हमेशा शांत ही रहता है। और ये जो शांति है कभी बदलती नहीं है। और ये जो कभी ना बदलने वाली शांति है, कामनेस है, वो इंडिकेट करती है डेथ को, कि कैसे जो डेथ है वो किसी की लाइफ में शांति लेकर आती है और वो शांति हमेशा के लिए रहती है। और ये जो डेथ है वो एब्सोल्यूट ट्रूथ है, अनअवॉइडेबल है, यानी कि वे आने ही वाली है। और आगे कहती हैं कि विद the dust flying और the wind howling down the gorge, और जब इस शहर में हवा बहती है तो मानो शहर एक मृत्यु की घाटी यानी कि वैली ऑफ डेथ बन जाता है, शांत मुर्दों का गांव बन जाता है। तो देखो, इस स्टेंजा में राइटर यही बताती हैं कि ह्यूमन बीइंग है एक मोर्टल है, यानी कि उसे मरना ही है, और जो डेथ है, जो मृत्यु है, वो एब्सोल्यूट ट्रूथ है, वो आनी ही है, इसे अवॉइड नहीं किया जा सकता। ये जीवन की एक सच्चाई है। आगे देखते हैं तो अगला स्टेंजा देखो। Just the other day someone died. In the dreadful silence we wept, looking at the sad wreath of tuberose. Life and death, life and death, only the rituals are permanent.
तो यहाँ पर जो हमारी राइटर हैं वो एक पुराना किस्सा याद करती है, जब उनके गांव में किसी का डेथ हुआ था, कोई मरा था, तो कैसे गांव के सारे लोग, उस टाउन के सारे लोग इकट्ठा हुए थे और शोक मना रहे थे। लेकिन उस टाइम भी वो गांव जो है उनका शांत था, पूरा सन्नाटा था। तो देखो इससे जो हमारी राइटर है वो ये कहती हैं कि किसी के मरने से, किसी के डेथ होने से लाइफ रुक नहीं जाती। जो लाइफ की साइकिल है वो चलते रहती है, फिर कोई जन्म लेगा और फिर किसी का डेथ होगा। लोग किसी के डेथ पे शोक मनाने आते हैं, रोने आते हैं, लेकिन सिर्फ उसी मोमेंट के लिए। और जब तक लोग मरते रहेंगे इस धरती पर, तब तक लोग ऐसे ही अपनी जो सांत्वना है वो व्यक्त करते रहेंगे, लोग शोक मनाते रहेंगे। और एक रिचुअल है, एक परंपरा है, और ये परंपरा हमेशा चलती रहेगी, ये परमानेंट है। देखो लास्ट में का, क्या कहा गया है कि only the rituals, rituals are permanent, और लाइफ और जो डेथ है वो तो एब्सोल्यूट ट्रूथ है, वो होता रहेगा, और जो रिचुअल्स है वो भी उसके साथ चलता रहेगा। आगे देखते हैं आगे क्या है। The river has a soul. In the summer it cuts through the land like a torrent of grief. Sometimes, sometime I think it hold its breath, seeking a land of fish and stars. तो देखो इस स्टेंजा में राइटर क्या कहती हैं कि जो रिवर है, जो नदी है, उसके पास भी एक आत्मा, एक सोल होती है, ठीक इंसानों की तरह। लेकिन रिवर की जो आत्मा होती है वो इटर्नल होती है। वहीं जो इंसानों की आत्मा, जो सोल होती है, वो देखो यहाँ पर क्या बताया गया है, ट्रांजिएंट होती है। ट्रांजिएंट यानी कि शॉर्ट स्पैन के लिए होती है। देखो इंसान का जो लिविंग जो टाइम रहता है धरती पर वो छोटा सा ही रहता है, वो कुछ लिमिटेड टाइम पीरियड तक ज़िंदा रहता है, उसके बाद उसकी डेथ हो जाती है। और डेथ के बाद इंसान की जो आत्मा है उसका क्या होता है, यानी कि आफ्टर लाइफ, मरने के बाद क्या होता है वो कोई नहीं जानता। वहीं जो नदी है उसकी आत्मा इटर्नल है, यानी कि अमर है, वो हमेशा चलते रहती है, एक जगह से दूसरी जगह पर बहते रहती है। देखो यहाँ पर क्या लिखा गया है, like a torrent of grief sometimes, यानी कि नदी की जो नदी की धारा है वो बहते रहती है एक जगह से दूसरे जगह पर, उसके सामने जो भी आता है उसे हटा देती है, मिट्टी को काट के अपना रास्ता बनाते हुए चलते रहती है। ठीक उसी तरह से जैसे इंसान के दिल में दुख अपना जगह बना लेता है, और यही दुख इंसान को डेथ तक ले जाते हैं, जो उसका आखिरी और एब्सोल्यूट ट्रूथ है। वहीं जो रिवर है, जो नेचर है, रिवर से मतलब है नेचर यहाँ पर, तो जो वही रिवर नेचर है वो इटर्नल है, हमेशा अमर है, वो पहले भी था और आगे भी रहेगा। तो देखो यहाँ पर इस स्टेंजा में ह्यूमन और नेचर को कंपेयर किया गया है, नेचर को यहाँ पर रिवर के तौर पर दिखाया गया है और बताया गया है कि जो ह्यूमन है वो एक लिमिटेड टाइम तक ज़िंदा रहता है, जो ह्यूमन की सोल है वो लिमिटेड टाइम तक इस धरती पर रहती है, उसके बाद ह्यूमन का डेथ हो जाता है और मरने के बाद उसका क्या होता है, उसकी सोल का क्या होता है कोई नहीं जानता। ह्यूमन की जो लाइफ है वो मोर्टल है और वहीं जो नेचर है इमोर्टल है। नेचर जो है वो इटर्नल है, वो हमेशा से था और हमेशा रहेगा। और यहाँ पर एक मेन बात क्या बताया गया है, देखो Like a torrent of grief, sometimes, sometime I think it's hold its breath seeking a land of fish and stars. तो यहाँ पर ह्यूमंस के लिए एक सीखने की बात बताई गई है कि ह्यूमन का जो लाइफ है वो दुखों से भरा रहता है, दुखों से घिरा रहता है, उसके दिल में दुख अपना घर बना लेते हैं, दुख उसके दिल में घर, ए, बस जाते हैं, वो किसी से नफरत की भावना बस जाती है। लेकिन जो नेचर है वो ऐसा नहीं है, नेचर हमेशा बहते रहता है, नेचर गुस्सा नहीं करता, वो किसी से बदले की भावना नहीं रखता। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि ह्यूमन को भी किसी से नफरत नहीं करनी चाहिए, अपने मन को शांत करना चाहिए, उसे एक ना एक दिन डेथ का सामना तो करना ही है, जो कि एब्सोल्यूट ट्रूथ है। लेकिन जब तक वो इस धरती पर जिंदा है तब तक उसे शांत मन से बिना किसी के लिए बदले की भावना के साथ रहना चाहिए। अगला स्टेंजा है, the river has a soul, it knows the stretching past the town from the first drop of rain to dry earth and mist on the mountain tops. The river knows the immortality of water. तो यहाँ पर देखो राइटर कहती हैं कि जो रिवर की सोल है यानी कि आत्मा है वो अमर है, वो हमने पहले ही देखा है, क्योंकि रिवर के पास वाटर है, पानी है, और पानी हमेशा बहते रहता है, पानी एक जगह पर रुकता नहीं है, इसीलिए रिवर इमोर्टल है। तो देखो यहाँ पर कहने से मतलब ये है कि जैसे पानी जो है रिवर का वो हमेशा चलते रहता है और रिवर को ज़िंदा रखता है, ठीक हमें भी उसी तरह अपने जीवन में हमेशा कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, कभी खाली नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना कि चलती का नाम ज़िंदगी है। तो हमें यहाँ पर ये सीख लेने वाली बात बताई गई है। और आगे यहाँ पर राइटर कहती हैं कि देखो, it knows the stretching past the town from the first drop of rain to dry earth and mist on the mountain tops. तो यहाँ पर देखो राइटर कहती है कि जैसे नदी बहती है वो हर जगह जाती है, शहर में जाती है और वो सब जानती है, बारिश की पहली बूंद से लेकर जब धरती पर सूखा पड़ जाता है वो जानती है। और जैसे जैसे आगे बढ़ती है नदी तो माउंटेन टॉप्स पर यानी कि पहाड़ों पर कैसे कोहरा पड़ता है, मिस्ट पड़ता है, वो सब जानती है नदी, क्योंकि नदी हमेशा बहते रहती है। और यहाँ पर देखो लास्ट में क्या कहा गया है, the rivers knows the immortality of water. और इसलिए नदी ये जानती है कि पानी जो है वाटर है वो इमोर्टल है। तो यहाँ पर देखो क्या बताया गया है, रिवर को नेचर माना गया है और कहा गया है कि जो नेचर है वो सब जानता है, क्योंकि नेचर इमोर्टल है, अमर है, इटर्नल है। नेचर पहले भी था और आगे भी रहेगा। नेचर ने धरती का निर्माण देखा है, धरती को बनते हुए देखा है और धरती को ख़त्म होते हुए भी दिखेगा। और इस लाइन से हमें क्या सीखना है कि हमें भी हमेशा अपने लाइफ में नदी के पानी की तरह आगे बढ़ता रहना है, कभी भी खाली नहीं बैठना है, क्योंकि खाली बैठने से हम कुछ नहीं कर पाएंगे, अपनी लाइफ में दुखों से घिरते जाएंगे।
अगला स्टैंजा है, A shrine of happy pictures mark the day of childhood. Small town grow with anxiety for the future. The dead are placed pointing west. When the soul rises, it will mark into the golden east, into the house of the sun. तो देखो यहाँ पर राइटर बताती हैं एक बचपन के बारे में, ठीक है, किसी के भी बचपन के बारे में ये हो सकता है कि कैसे बचपन में लोग बिल्कुल ही केयर फ्री रहते हैं। बचपन में जो बच्चा होता है चाइल्डहुड में, वो बिल्कुल ही केयर फ्री हैप्पी होता है, हमेशा यहाँ वहाँ घूमते रहता है, खेलते रहता है। लेकिन जैसे जैसे आदमी बड़ा होता है उसे टेंशन होती है कि अपने फ्यूचर की, आगे वो क्या करेगा, कैसे करेगा। इससे क्या होता है कि वो टेंशन से, दुखों से भर जाता है। और आगे राइटर बताती हैं कि उनके गांव में, उनके टाउन में एक ऐसा रिवाज है, ऐसा एक मान्यता है कि जब भी कोई मरता है तो उस इंसान की डेथ बॉडी को वेस्ट में, यानी कि पश्चिम के साइड में रखते हैं, क्योंकि वो वेस्ट से ही सूरज डूबता है, सन का सेट होता है। और जब ऐसा करने से क्या होता है कि जब सूरज डूबता है वेस्ट में, जब सन का सेट होता है, तो जो सन है उस मरे हुए आदमी की जो आत्मा है, सोल है, उसे अपने साथ में लेकर जाता है। और अगले दिन ईस्ट से जब वो उगता है, जब सन का राइज होता है, तो उसे उसकी आत्मा को एक नए रूप में लेकर जाता है आफ्टर लाइफ, यानी कि वो स्वर्ग में या फिर कहीं भी जब जाएगा मरने के बाद उसकी आत्मा को लेकर। तो देखो यहाँ पर इस लाइन से मतलब क्या है कि इंसान मरता है, ये एब्सोल्यूट ट्रूथ है, लेकिन आफ्टर लाइफ क्या होता है कोई नहीं जानता। लेकिन सब लोग सिर्फ यही दुआ मांगते हैं, यही विश करते हैं कि इसकी आत्मा को शांति मिले, इसकी आत्मा जहाँ भी हो उसे मुक्ति मिले, शांति मिले। तो इससे मतलब क्या है कि इंसान के जो जीवन है उसमें दुख आएंगे, परेशानियाँ आएंगी, लेकिन हमें हमेशा शांत रहना है, होप रखना है। यहाँ पर जो सूरज है, सन है, उसे होप, होप का साइन माना गया है, सिंबल माना गया है कि हमें भी सूरज की तरह होप रखना है, फैथ रखना है अपनी लाइफ में। और एक ना एक दिन हमारा जो डिफ़िकल्ट फेज है, डिफ़िकल्ट पीरियड है हमारी लाइफ का, वो जाएगा और सूरज की रोशनी की तरह हमारे जीवन में नया फेज आएगा। तो यहाँ पर ये बताया गया है। आगे देखते हैं। तो देखो अभी तक हमने जितने भी स्टेंजास देखे सब में डेथ के बारे में बताया गया है, जो थोड़ा डिप्रेसिंग है, जो थोड़ा सैड है, लेकिन वो एब्सोल्यूट ट्रूथ है। लेकिन यहाँ पर लास्ट स्टेंजा में ये बताया गया है कि डेथ तो आनी है, लेकिन उससे निराश नहीं होना है। हमारे लाइफ में कुछ होप भी है, कुछ एक ऐसा जो है आशा भी है। वो क्या आशा है, क्या होप है, यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर देखो क्या है, in the cool bamboo restore in sunlight, life matters like this, in small town by the river we all want to walk with God. तो यहाँ पर देखो लास्ट में राइटर क्या कहती है कि हाँ लोग मर जाते हैं, लोग चल जाते हैं, ये सच है, ये एब्सोल्यूट ट्रूथ है। और लोग क्या करते हैं उसके आसपास के कि आते हैं, मृत्यु का, उसकी डेथ का शोक मनाते हैं, अपनी सांत्वना व्यक्त करते हैं और फिर घर चले जाते हैं। उसके बाद लाइफ जो है वो नॉर्मल हो जाती है, लाइफ हमेशा चलते रहती है, यानी कि किसी के मरने से लाइफ रुकने वाली नहीं है। लाइफ की जो साइकिल है, बर्थ की, डेथ की, वो हमेशा चलते रहेगी इस धरती पर।
आगे देखो क्या कहते हैं यहाँ पर कि we all want to walk with gods, यानी कि हमारे जीवन में जो डेथ है वो आने ही वाली है, लेकिन हमारे जीवन में होप, आशा ये है कि आफ्टर लाइफ हमें शांति मिलने वाली है, मुक्ति मिलने वाली है, क्योंकि हम गॉड के पास जाने वाले हैं, भगवान के साथ चलने वाले हैं। तो यहाँ पर लास्ट में देखो, लास्ट स्टेंजा में ये बताया गया है कि जो डेथ है वो एक आने वाली है, वो अनअवॉइडेबल ट्रूथ है, वो सबको आने वाली है, एब्सोल्यूट ट्रूथ है इस लाइफ का, इस धरती का, ह्यूमन बींग्स के लिए, क्योंकि ह्यूमन मॉर्टल है, वो नेचर की तरह इमॉर्टल नहीं है। लेकिन हमें इस बात का होप रखना है, इस बात की खुशी मनानी चाहिए कि हम मरने के बाद आफ्टर लाइफ भगवान के पास जाएंगे, हमें भगवान से मिलने का मौका मिलेगा, हमें मोक्ष मिलेगा, हमें शांति मिलेगी। अब देखते हैं इस पोएम का कंक्लूजन। तो देखो यहाँ पर मेनली इस पोएम में डेथ और ह्यूमन के बारे में बताया गया है, नेचर और ह्यूमन के बारे में बताया है, और सबसे इम्पोर्टेंट डेथ के बारे में बताया है कि कैसे जो डेथ है वो अनअवॉइडेबल ट्रूथ है, वो सबको आनी ही है, क्योंकि जो ह्यूमन बीइंग है वो इमोर्टल नहीं है, ह्यूमन बीइंग मोर्टल है और नेचर इमोर्टल है, इटर्नल है। हमारे जीवन में डेथ आने वाला है, ये ट्रूथ है, लेकिन हमें इससे निराश नहीं होना है। हमें ये बात का जो खुशी मनाना चाहिए कि मरने के बाद हमें शांति मिलेगा, हमें भगवान से मिलने का मौका मिलेगा। तो देखो ये जो पोएम है थोड़ा आपको अलग लग सकता है, थोड़ा डार्क लग सकता है, क्योंकि इसमें डेथ के बारे में बहुत बात की गई है कि डेथ आनी है सबको, डेथ ट्रूथ है, ये सच है। लेकिन इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि हमारी लाइफ में चाहे कितनी भी प्रॉब्लम आए, चाहे कुछ भी हो, चाहे कैसा भी पल हो, लेकिन हमें हमेशा सूरज की तरह होप रखनी है और हमें हमेशा खुश रहना है। तो ये था यहाँ पर ये पोयम। आई होप आपको ये पोयम अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में, लेकिन तब तक आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए, सवाल पूछने के लिए। Thank you guys.